तो हमारे ratio analysis के question चल रहे थे और आज का हमारा ratio analysis का question number है 6 तो हमने इससे पहले 5 question complete किये और आज हम 6 question पे जाने वाले तो चलिए शुरू करते तो देखो आपको Saloni Company Limited की कोई details दे रखिए year 2000 2020 आपको दे रख है adjusted purchase is 67% of the sales अब देखो आपको adjusted purchase देते हैं तो इसका meaning यह आपको COGS दे दिया okay adjusted purchase का मतलब हो जाता है COGS तो यह एक वर याद रखना कि जब भी आपको question में adjusted purchase दे तो उसका meaning हो जाता है वो COGS आपके लिए चलिए तो net profit आपको दे रखा है और वो भी after 60% taxation ठीक है after 60% taxation okay net profit opening stock closing stock equity share capital preference share capital debenture long term loan retain earning current assets fixed assets और 50 days assets इतना आपके पास detail है okay तो आगे additional information में क्या दे रहे है आपको credit sales are three-fifth of total sales okay देखो यह बार-बार यह point आते है two-fifth देते हैं कहीं पर three-fifth देते हैं कहीं पर two-seven दे देते हैं तो बार-बार यह point completely आपको एक्जाम में पूछ रहें तो इसके पर जड़ा focus करो डेटर जो है और बिल रिसीबल है वो 33 और one-third percentage of current assets ऐसा बोला है और stock turnover ratio जो है वो 10 times दे रहा है तो आपको find out क्या करना आपको net profit ratio find करना operating ratio find करना rate of return on capital employed capital employed है और इधर shareholder fund है और इधर equity shareholder fund है तो यह तीनों बहुत important रहते हैं क्योंकि यह तीनों में एक confusion होता है तो वो मैं आज आपका इस question में दूर कर दूंगा data जो है वो आपको पूछा गया कि data ratio क्या है तो 360 days आपको consider करना है पूरे साल का ठीक है तो चलिए यह details आपके पास available है अब उसके पर से question शुरू करते हैं अब देखो मैंने आपको बार बार बोला है कि कहीं बार question में कोई ना कोई एक answer आपको दे देते हैं तो उसी answer से आपका question की सुरूआत होती है जैसे कि इस question में आपको stock turnover ratio दे दिया है देखो stock turnover ratio तब stock turnover ratio से ही question को सुरू कर लो हो जाएगा देखो stock turnover ratio क्या formula है तो cogs divide by average stock ओके अब आपके पास average stock भी तो नहीं है तो average stock क्या होता है opening stock plus closing stock divide by 2 होता है तो opening stock आपके पास कितना है तो देखो question में available है opening stock और closing stock 3,70,000 और 3,00,000 तो 3,70,000 और plus 3,00,000 डिवाइड करोगे 2 से ठीक है तो 3,70,000 प्लस 3,00,000 डिवाइड बाइड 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 तू तो आपको answer मिलता है 33,000 यानि 3,35,000 यह आपका average stock आगा अभी देखो आपके पास stock turnover ratio का answer है आपके पास stock turnover ratio का answer है 10 times तो आप उसको इदर 10 times लिखता हो और लिखो COGS cost of goods sold divide by 3,35,000 अब यह सामने जाए तो multiply तो 3,35,000 इन्टू 10 यानि 33,50,000 आपको COGS मिल जाएगा ओके यह आपका COGS का answer आगया complete अब COGS का answer आया तो आपको देखो first time पे क्या दे रखा है, first line में क्या दे रखा है adjusted purchase का दूसरा नाम है COGS ठीक है यह जो COGS जो है उसकी amount कैसे आएगी तो आपके पास जो sales होगा ना उस sales का आप 67% करोगे तो आपको क्या मिलता adjusted purchase हो यह line का मतलब यह होता है आप द्यान से पढ़ोगे तो लिखा है 67% of sales ठीक है तो आपके पास sales है sales का अगर 67% करते हो तो आपको adjusted purchase यानि COGS मिलना चाहिए अब देखो आपके पास adjusted purchase यानि COGS की amount है यह रही आ गई अपने पास कितनी है 33,50,000 अब उसमें आपको sales निकालना है तो निकाल सकतो यह 67 इदर multiple में है तो सामने जाते है तो 67% divide हो जाते है यानि 33,50,000 को 67% से divide करोगे तो आपको अपना sales मिल जाएगा कितना 50,000 okay 67% से divide करना है 67 से divide मत करना हो गया यह आपका 50,000 का sales हो गया अब आप वो statement बना आपको मैंने statement बताया था कौन सा तो देखो sales आपके पास कितना आया 50,000 का फिर आपका COGS कितना आया तो COGS आया था 33,50,000 का यह आया था तो इधर आपको minus करने से क्या मिलता है gross profit GP ठीक है इसदर आपको minus करने से क्या मिल जाता है gross profit जो कि आपका 16,50,000 आने वाला फिर आपको पता आप operating expenses less करते हूँ अब operating expense less करोगे तो आपको मिलता है net profit अब यह जो net profit होता है वो कौन सा होता है तो before interest and tax होता है अब आप उसमें से सबसे पहले interest less कर दो तो interest less करने से आपको मिलता है net profit before tax only ओके before tax क्योंकि interest आपने minus कर दी है फिर आप क्या less करते हो तो tax less करते हो तो tax का percentage जो भी है वो आप less कर दोगे तो आपको इधर net profit मिलता है net profit after interest and tax यह statement आप बना लो बहुत काम आने वाला कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ फॉर्मिला तो इस फॉर्मिट के अंदर से पूछी लेंगे अब देखो question में आपके पास क्या available है देखो आपके पास operating expense है तो question हमने पुड़ा पढ़ लिया था operating expense हमें कहीं पर मिला नहीं था ठीक है जाने लो देखो आपके पास question में net profit है कितना net profit है तो net profit जो आपके पास है file x आपके पास जो net profit है वो file x है लेकिन ध्यान दो यह जो net profit है वो आपको after 60% tax session कितना percent 60% tax यानि इसमें से 60% tax minus करने के बाद आपका जो amount आ रहा है वो file x आ ठीक है तो after tax हो गया ने एक तरीके से तो यह file x जो है वो आपका after tax amount है यानि कि यहाँ पर आप सबसे last में लिख दोगे file x ओके और tax rate कितना था तो tax rate था 60% अब आपको बाकी की details कैसे निकाल लिए है वो देखो अगर आप सोचो के आपके पास profit before tax अगर 100 रुपे होते हैं अगर आप 100 रुपे का profit earn करते हो तो उसमें से आप 60% यानि 60 रुपिस tax भर दोगे अगर आप 100 रुपे का tax 100 रुपे का profit earn करते हो उसमें 60 रुपिस आप tax pay कर दोगे तो आपके पास remaining amount कितनी बसती है 40% तो आप ऐसे अंदाजा लगा सकते हो यह 40 था तो यह 100 था तो यह file x होगा तो यह कितना होगा तो 40 था तो पहले amount 100 थी तो यह file x हो तो वह amount कितनी होगा हो सकती है file x in 200 divide by 40 तो आपको amount मिलेगा 12,50,000 तो यहाँ पर आप 12,50,000 लिख सकते हो तो 12,50,000 में अभी आप चेक करके दो 60% tax करो 12,50,000 का 60% tax करोगे तो 7,50,000 अपका tax rate आएगा तो यह ले प्रेस करने से आपको file x भी मिल जाएगा तो पूरा data एकदम set हो गया हो गया हो गया आगे आगे आप देखो interest अब देखो interest निकालने के लिए पहले यह देखनी पड़ेगी कि हमने lawn लिया है कि नहीं लिया कि अगर question में lawn लेके रखा है तो ही interest होगा तो यह देखो यहाँ है दो लॉन एक तो debenture है एक तो lawn on long term ठीक है long term purpose के आपने lawn ले रखे तो इन दोनों के उपर आप interest calculate कर लो तीन लाग के उपर आप 10% calculate करो तो 30,000 हो गया और यहाँ पर interest कितना होना चीए तो 2 लाग के उपर यहाँ पर भी 10% हीए तो 2 लाग के उपर 10% करो तो आपका interest हो गया 20,000 यानि आपको total कितना interest पे करना पढ़ने वाला है तो 50,000 आप interest पे कर रहे हो तो आप यह दोनों interest की amount जो है वो add करके यहाँ पर लिग दो अपना total interest कितना आ रहे है तो 30,000 प्लस 20,000 ओके total हमने 50,000 interest पे किया तो अब इदर से आप उपर की तिसा में जाते हो तो क्या answer मिलना चाहिए तो आपके पास नीचे देखो 12,50,000 उसमें यह 50,000 एड करोगे तो आपको उपर amount क्या म 30,000 ओके तो 30,000,000 तो आपको 12,50,000 मिलेंगे तो 12,50,000 आपका answer आना चाहिए अब आप इधर difference निकाल लो इन दोनों का तो आपको difference निकाल होगे तो मिल जाएगा आपका operating expense कितना operating expense है 3,50,000 तो यह इसाब से आप देखो मैंने जितने भी question करवाया तो सब में यह format बहुत useful है आपको कोई formula याद रखनी नहीं पड़ेगी बस यह sequence याद रख लो किसमें से क्या कब minus करना तो अपने आप यह पू तो अब question में क्या find करना है देखो net profit ratio operating ratio यह दो ratio तो mostly आपको exam में पूछते हैं तो देखो net profit ratio पहला find करते हैं net profit ratio क्या है formula net profit कौन सा net profit लेते हैं after tax divide by आप sales करते हो और into 100 करते हैं net profit आपका amount है 5 lakhs divide by sales आपके पास कितना है तो देखो sales आपके पास था कितना 50 lakhs आपने निकाला था 50 lakhs और यह आपका 5 lakhs था तो बस दोनों को divide करना है 50 lakhs इदर divide करेंगे into 100 करोगे तो आपको 10% profit मिलता है यानि आप जितना भी बेश रहे हो ना जितना भी आप sales कर रहे हो उसके उपर 10% profit आप earn कर रहे है ठीक आपका net profit होगे second point बोला गया है आपको operating ratio का operating ratio की क्या formula होती है तो को simple सी COGS यानि cost of goods sold plus operating expenses divided by आपको करना है इदर sales into 100 और COGS कितना है तो COGS आपको इदर बताया हुआ है यह रहा दे को COGS कितना है 33,50,000 और operating expense कितना है था 3,50,000 ठीक है तो 33,50,000 और 3,50,000 33,50,000 plus 3,50,000 divided by sales कितना था तो 50,00,000 था ओके इंटो 100 करो तो दिखो 33,50,000 plus 3,50,000 divided by 50,00,000 into 100 करते हो तो आपको 74 percentage क्या मिलता है operating ratio complete हो गया यह आपका दो topic third topic क्या पुछा है थार्ड आपको पूछा है rate of return on capital employee rate of return on capital employee rate of return on shareholder fund और rate of return on equity shareholder fund तो यह तीनों को मैं नीचे लिख देता हूँ एक बार देको यह बहुत important formula है rate of return on capital employed एक यह formula है दूसरी formula आपके पास है rate of return on shareholder fund और fifth number में आपको पूछा गया है rate of return on equity shareholder fund होगी अब देखो तीनों formula याद कैसे रखनी हो मैं आपको फॉर्स वीडियो में बहुत अच्छे से समझाया हूँ आप उदर जाके देख सकते हो एक बार आप देखो इदर net profit ओके यहाँ पर net profit होते हैं यहाँ पर भी net profit ही होते हैं यहाँ पर भी net profit ही होते हैं यहाँ ओके और यहाँ पर भी net profit होता है अब सवाल यह होता है कि net profit कौन सा अपने पास तो बहुत सारे net profit है बीफोर टेक्स भी है आफ्टर टेक्स भी है तो हम यहाँ पर कौन सा net profit यूज़ करेंगे जब भी capital employee का नाम आया capital employee तो capital employee में आप net profit before interest and tax लेते हो ठीक है बाकी सब जगा पर आप net profit after interest and tax लेते हो ठीक है यहाँ पर भी आप after interest and tax लेना समझ गया पहले तो यह confirm करो कि net profit कौन सा कब लेना ठीक है जब capital employee की बात होती है तब आपको before interest and tax लेना है complete अब आपको divide क्या करना है वो तो बड़ी simple सी topic है देखो capital employee है तो आप capital employee से divide करोगे okay into 100 अब यहाँ पर आपके पास क्या है तो shareholder fund है न तो आप shareholder fund से divide करोगे shareholder fund okay into 100 और यहाँ पर आपके पास कौन है तो equity shareholder fund है तो आप equity shareholders fund ले लोगे अब देखो मैंने आपको first video में जब formula समझा थे तभी मैंने बोला था कि जब अब equity word आ जाता है ना equity तो हमेशा एक चीज याद रखो के preference share पे जो dividend है वो आपको less करना पड़ेगा preference share dividend okay into 100 करना preference share पे जो dividend है वो आपको less करना पड़ेगा विकास देखो इधर equity word आ गया तो आपको preference dividend हमेशा less करना अब देखो इधर सिफ shareholder था कौन से shareholder वो नहीं बोला तो बस चलेगा आप release कुछ नहीं करना कुछ minus करने की ज़रूरत नहीं है clear अब सवाल यह कि आपके पास क्या capital employed है shareholder fund है shareholder equity shareholder fund है तो बस वो भी fine कर लेते हैं चलो सबसे पहले आप capital employed fine करो capital employee में क्या क्या हो सकता है तो देखो equity capital हो सकती फिर preference capital भी हो सकती फिर आप reserve and surplus देखो तो वो भी हो सकता है इदर फिर debenture हो तो debenture भी हो सकता है और loan हुआ ना कोई long term loan तो loan भी हो सकती और reserve surplus add होता है ना तो समझ लो अगर आपके पास fictitious assets है तो वो भी आपके less होगी तो यह आपका total आ जाएगा capital employee ठीक है तो चलो इतना पहले देख लेते कि हमारे पास क्या capital employee में क्या क्या available ठीक है तो चलिए question में देख लेते देखो question में आप देखो तो आपके पास equity capital भी है preference capital भी है debenture भी है long term loan भी है retain earning यानि की वो एक reserve and surplus का ही part है ठीक है तो आप reserve surplus यानि retain earning ले लोगे फिर आपके पास fictitious assets है तो यह आपको less करनी पड़े तो चलो 20 lakhs plus 10 lakhs plus 3 lakhs plus 2 lakhs plus 5 lakhs reserve surplus और minus करोगे 1 lakhs fictitious assets तो आपका answer आने वाला है 39 lakhs कितना आने वाला 39 lakhs आपका answer आ रहा है capital employed का ठीक है तो चलिए इदर लिग देते हैं देखो equity capital कितना आया था तो 20 lakhs आया था फिर preference share capital आया था तो 10 lakhs आया था ओके reserve surplus आपका 5 lakhs आया था debenture जो था वो 3 lakhs था और loan जो थी हमारे पास 2 lakhs की थी और आपकी जो 50 days assets की amount थी वो 1 lakhs थी और आपका final answer 39 lakhs कुछ आ रहा था था ठीक है अब आप देखो ये तो capital employed आ गई अभी आपको क्या निकाल shareholder fund ओके आपको shareholder fund भी निकालने और इधर equity shareholder fund भी निकालने अब देखो यहाँ पर word कौन सा use हुआ shareholder तो कौन से है shareholder वो आपको नहीं बताया गया तो आप equity share भी consider कर लो 20 lakhs ओके preference share भी consider कर लो 10 lakhs क्योंकि shareholder बोला है बस कौन से shareholder वो आपको specify नहीं किया गया अब fund बोला है तो fund बोला है तो आप क्या ले लोगे 5 lakhs का reserve surplus भी ले लोगे अब देखो debenture जो होता है ना वो shareholder थोड़ी होते है वो shareholder थोड़ी होते है थीक है debenture loan जो होती है वो तो हमारे business से बाहर से हमने किसी से loan पे लिया होता है पैसा तो वो हमारा business में owners का fund नहीं होता है और 50 days asset जो होती है वो तो मैंने आपको बोला कि minus होगी क्यों माइनस होगी क्योंकि आप reserve surplus को add कर रहे हो तो यह आप कर लो तो आपका answer कितना आ रहा है 34 lakhs ठीक है इसको हम owners fund भी बोलते हैं ठीक है इसको हम दूसरे term में owners fund भी बोल सकते हैं ठीक है shareholder fund means के owners fund हो जाता है complete हो गया अब देखो third में आपको क्या पुछा equity share hold as fund अब देखो इधर जो word use किया है वो equity share use किया है तो आप सिर्फ equity share को ही consider करो equity share कितना है 20 lakhs ओके preference को छोड़ दो अब देखो इधर fund लिखा है तो यस बिलकुल आपको fund लिखा है ठीक है तो fund लिखा है तो आप reserve surplus को consider कर लो कितना आने वाल है 5 lakhs और यह दोनों तो पहले ही निकल गए थे तो reserve surplus add होने के कारण यह ficted is assets भी less होगी तो आप इसको less कर दो तो 24 lakhs आपका answer आगया अब देखो आपके पास तीनों तीन के amount आगई पहली amount आई 39 lakhs दूसरी amount आई 34 lakhs और तीसरी amount आई 24 lakhs तो आप इदर लिख दो अभी सबके divide में पहले में क्या divide करना है 39 lakhs इन 200 करेंगे ठीक है जो भी answer आई निकाल देंगे बाद में इदर कौन सा answer आई था तो 34 lakhs आया था इन 200 कर लेंगे और इदर जो answer आया था डिवाइड में वो आया था 24 lakhs ओके चालिए अब आपको क्या consider करना है तो देखो सबसे पहले जो था उसमें net profit था लेकिन before interest and tax था तो before interest and tax का net profit कौन सा हो गया तो देखो ये before interest and tax का net profit ये हो गया net profit before interest and tax कितना हो गया 13 lakhs और after interest and tax का कितना हो जाता है 5 lakhs यानि पहली formula जो है वहाँ पर 13 lakhs लिखोगे बाकी की formula में आप 5 lakhs लिखोगे ठीक है तो यहाँ पर आप 13 lakhs लिख दोगे ओके और फिर divide करोगे तो 13 lakhs divide by 39 lakhs into 100 करने पर आपको 33.333 percentage आपका answer मिलता है और यहाँ पर आप कितनी amount यूज़ करोगे 5 lakhs तो 5 lakhs divide by 34 lakhs into 100 करोगे तो आपको answer मिल रहा है 14.71 percentage और यहाँ पर भी आप 5 lakhs यूज़ करोगे लेकिन ध्यान रखना आपको preference share पर जो dividend था वो लेस करना पड़ेगा तो preference share पर जाके देखो कितना dividend बनता था देखो preference share कितने percent के थे 10% के थे तो 10% पर dividend कितना बन रहा है तो 1 lakhs होगा ठीक है 10 lakhs का आप 10% करते हो तो 1 lakhs dividend हो सकता है तो 1 lakhs रुपिज आपका dividend minus कर दो तो आपको 5 lakhs में से 1 lakhs minus करने से मिलता है 4 lakhs ठीक है 4 lakhs और यहां पर आप 1 lakhs लिख दो चली और आप अपनी calculation करो 4 lakhs divided by 24 lakhs into 100 तो final answer है 16.67 percentage okay complete हो गया अब finally आपको पूछा गया था एक और ratio था जिसमें था data's ratio ठीक है आपका last जो ratio था वो data's ratio था ठीक है यह रहा आपको पूछा है data's ratio ओके जो कि 360 days लेके आपको calculation करना है अब देको data's ratio easy है आपको इज़र क्या बोला गया second point में कि data's and bill receivable are 33 और 33.33 अब देको इसका जब आप यूज करते हो तो क्या यूज करोगे 33.33 percentage ठीक है या तो देखो मैं तो एक simple तरीका बता था आप किसी amount का इतना percent करो या फिर direct आप किसी amount का one third कर लो एक ही बात है ठीक है अगर मैं 300 रुपे का 33.3333 percentage करो या तो फिर 300 को अगर सीधा one third कर लो दोनों का answer एक ही आना है ठीक है आप percentage करो या तो फिर सीधा one third कर लो दोनों का answer एक ही आना है ठीक है तो जब भी आपको ऐसे percentage पूछे ता आप उसकी fraction value उसके कर लो जैसे 33.33% की जो fraction value है वो one third तो आपको क्या बोला गया कि जो current assets है current assets उसका 33 और one third percentage आपकी data's और bills receivable की amount तो इधर calculation कर लेते data's and bills receivable कितना हो सकता है तो आपके पास current assets कितनी है 15 lakhs तो 15 lakhs की current assets का आप one third कर लो या तो आप 33.33% एक ही बात है आपको 5 lakhs ही मिलता है answer इससे एकदम perfect answer मिलेगा उसमें आपको कुछ 49 4 lakhs 99,000 ऐसा कुछ answer मिलता है ये एकदम perfect आए तो यहाँ पर आपको data's ratio में काम आ जाएगा ये चीज़ तो data's ratio की formula पूट करते है चलिए तो data's ratio क्या है data's plus bills receivable divide by credit sales into number of days अब देखो data's और bill receivable दोनों मिला के अपने पास file x आया into number of days आपको question में दे रखा था अब credit sales कैसे find करना है तो देखो question में आपको first adjustment में कुछ दिया था question आप देखो तो first adjustment आपको क्या दे रखा है credit sales are three-fifth of total sales देखो of total sales लिखा है ना और total sales तो आपके पास available है total sales तो आपके पास available है तो आप total sales देखो कितना है total sales आपके पास कितना है ये रख 50 lakhs तो उसमें से आपको credit sales मिल सकता है because क्या बोला है credit sales जो है वो total sales का कितना part है three-fifth part तो 30 lakhs आपका credit sales हो जाएगा तो credit sales जो है वो आपका 30 lakhs हो रहा है तो आप 30 lakhs रेख दो इदर ओके और फिर 5 lakhs into 360 divide by 30 lakhs करने पर आपको answer मिलता है 60 days इसके पीछे आप days लिखोगे तो यह आपका question small हो गया ठीक है अच्छा question है university ने बहुत बार previous year के paper में आप देखोगे तो यह question पूछाए ठीक है अलग-अलग figure लेकर तो चलिए फिर next question मैं लेकर आओंगा तब तक के लिए good bye